Good morning my dear student. आज के वीडियो लेक्चर में हम बीएससी पार्ट सेकंड के फर्स्ट पेपर आर्थ्रोपोडा में फर्स्ट यूनिट के metamorphosis in insects के टॉपिक का हम विस्तृत रूप से चर्चा करेंगे और ये एग्ज़ाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। तो metamorphosis in insects insects class में लगभग थर्टी ऑर्डर्स पाए जाते हैं। इनके डेवलपमेंट में विभिन्न विभिन्नताएँ पाई जाती है। डेवलपमेंट के आधार पर इन्हें हम तीन वर्गों में विभाजित कर सकते हैं। फर्स्ट आता है अकायांतरणी परिवर्धन, यानी कि ए मेटा ए मेटाबोलस डेवलपमेंट। ऐसा डेवलपमेंट जिसमें कायांतरण अनुपस्थित होता है, इसको हम ए मेटाबोलस डेवलपमेंट कहते हैं। इस प्रकार का डेवलपमेंट एप्टेरिगोटस में पाया जाता है। दूसरा है पूर्ण कायांतरणी परिवर्धन, यानी कि होलोमेटाबोलस डेवलपमेंट। इस प्रकार के डेवलपमेंट में अंडों में लार्वा, प्यूमा, प्यूमा से इमेगो का डेवलपमेंट होता है। इस प्रकार के परिवर्तन को हम पूर्ण कायांतरणी परिवर्धन अर्थात होलोमेटाबोलस डेवलपमेंट कहते हैं। अडल्ट से एग का निर्माण होगा, एग से लार्वा का होगा, लार्वा से प्यूमा का होगा, प्यूमा से अडल्ट का होगा। इस प्रकार से एक पूरा सा, साइकिल घूमता है और इसमें प्रत्येक स्टेज से लार्वा, प्यूमा और और अडल्ट का डेवलपमेंट होता है, तो ये पूर्ण कायांतरण परिवर्धन कहलाता है। इसके एग्जाम्पल है तितली, मक्खी, मच्छर, चींटियाँ, वेब्स, हनी बी, बीटल्स इत्यादि। लार्वे में अनेक निर्मोचन होता है। प्रत्येक लार्वा अवस्था को हम इंसार इंस इन स्टार कहते हैं, यानी जो लार्वा की प्रत्येक अवस्था होती है उसको हम इन स्टार कहते हैं। दो इन स्टारों के बीच के जो समय होता है उसको हम स्टेडियम कहते हैं। प्यूमा अवस्था निष्क्रिय अंतराल को व्यक्त करती है और इस डेवलपमेंट में ये डोरमेंट अवधि को डायपोज कहते हैं। जो प्यूमा इसकी जो स्टेज होती है वो निष्क्रिय अवस्था होती है और ये डोरमेंट स्टेज में पड़ा रहता है जिसको हम डायपोज कहते हैं। सामान्यतः डायपोज प्यूमा अवस्था में पाया जाता है। डायपोज होता है जो इसकी जो प्यूमा स्टेज होती है उसमें पाया जाता है। सिल्क वॉर्म के कुछ प्रजातियों में डायपोज अंडों में भी पाया जाता है। इसी प्रकार insects की कुछ जातियों के अडल्ट में भी डायपोज पाया जाता है, जैसे शीत निष्क्रियता। डायपोज का नियमन कीट हार्मोन द्वारा किया जाता है। अब थर्ड आता है अपूर्ण कायांतरण परिवर्तन यानी कि हेमीमेटाबोलिस डेवलपमेंट। इस प्रकार के परिवर्तन में अंडों से अडल्ट के समान शिशुओं की उत्पत्ति होती है, जिसे हम निम्फ कहते हैं। यानी कि अंडों से सीधे क्या बदल बदलते हैं, शिशु यानी कि उत्पत्ति होती है, उसको हम क्या कहते हैं, निम्फ कहते हैं। निम्फ सेक्सुअल रूप से अपरिपक्व तथा पंखहीन होते हैं। निम्फ क्रमबद्ध रूप से डेवलपमेंट होकर वयस्क या अडल्ट में कायांतरित हो जाता है। परिवर्धन के दौरान निम्फ में अनेक प्रकार से निर्मोचन होते हैं। इसका एग्जाम्पल है जैसे कॉकरोच, झींगर, बग्स और praying mantis, bladderwort mantis, termite, grasshopper grasshopper, dragon flies इत्यादि। अडल्ट जैसे डायग्राम में बता रहे हैं कि पहले अडल्ट, अडल्ट से एग, एग से सीधा निम्फ का निर्माण होता है और निम्फ से अडल्ट बनता है। निम्फ और निम्फ होता है ये इसकी शिशु प्रावस्था कहलाती है, जिसके अंदर ये लैंगिक रूप से परिपक्व होता है और इसमें पंखहीन होते हैं ये। अब की जो insects होते हैं इनमें निम्नलिखित हार्मोन का सिक्रेशन होता है। कौन इस फर्स्ट आता है इसमें पी टी टी एच यानी प्रोथोरेसोट्रोफिक हार्मोन। दूसरा आता है इडाक इकडाइसोन हार्मोन। थर्ड आता है जे एच यानी कि जुवेलाइन हार्मोन। फोर्थ है इसमें ब्रेन हार्मोन। प्रोथेरेसिकोर्टिक हार्मोन यानी कि P T T H brain की न्यूरोसेक्रेटरी सेल द्वारा पी टी टी एच यानी प्रोथोरेसिक थोरे प्रोथोरोट्रोफिक हार्मोन का सिक्रेशन किया जाता है। इस हार्मोन का रासायनिक संगठन ज्ञात नहीं है, परंतु ऐसा प्रतीत होता है कि यह एक छोटा प्रोटीन होता है जिसका आणविक भार पाँच हज़ार डाल्टन होता है। पी टी टी एच एक्सोन द्वारा प्रभावित होकर न्यूरोहिमल ऑर्गन तक पहुंचा दिया जाता है और कार्पोरा कार्डिया का एक न्यूरोहिमल ऑर्गन होता है जो कि पी टी टी एच का संग्रहण और त्याग करता है।
टबेको हार्मोन माउथ में ये प्रमाण मिलता है। तो न्यूरोसेक्रेटरी सेल से एक्सोन से कार्पोरा कैडेटा से गुजरकर कार्पोरा एलेटा तक पहुंचता है। इस प्रकार से पीटीटीएच हार्मोन का सिक्रेशन कार्पोरा एलेटा में किया जाता है और इस प्रकार के हार्मोन को हम ब्रेन हार्मोन अर्थात बीएच हार्मोन भी कहते हैं। पीटीटीएच का सिक्रेशन ब्लड सर्कुलेशन में कर दिया जाता है। इस हार्मोन का टारगेट ऑर्गन प्रोथेसिस ग्लैंड है। यह हार्मोन प्रोथेसिस ग्रंथि को प्रभावित करता है, जिसे एडक्शन हार्मोन का सिक्रेशन होता है और ये प्रोथेसिक हार्मोन भी कहलाता है। जैसा कि ये डायग्राम में दिख रहा है कि न्यूरोसेक्रेटरी सेल्स ऑफ ब्रेन में है और इससे एक्सोनल ट्रांसपोर्ट और पी ये जो पीपीटी होता है इसका एक्सोनल ट्रांसपोर्ट पाथवे है और जो इसका जो कॉर्पोरा कार्डिका है इसमें संग्रहित रहता है और यहाँ से त्याग किया जाता है इसका पीपीटीएच का, और पीपीटीएच ब्लड सर्कुलेशन के माध्यम से प्रोथेरेसिक ग्लैंड में पहुंच जाता है और फिर यहाँ से प्रोथेरेसिक ग्लैंड से एक्सोडिसिन प्रोथेरेसिक हार्मोन कहलाता है। अब आता है <clears throat> दूसरा एक डाइसोन हार्मोन। एक डाइसोन हार्मोन का सिक्रेशन insects की प्रोथेरेसिक ग्लैंड द्वारा किया जाता है। तब ब्यूटेंट व कार्लसन नामक वैज्ञानिक ने बताया कि ग्लैंड की दो रासायनिक पदार्थों का पृथक्करण और शुद्धिकरण किया जाता है, जिसे अल्फा एक डाइसोन हार्मोन तथा बीटा एक डाइसोन हार्मोन कहते हैं। बीटा एक डाइसोन हार्मोन की क्रियाशीलता अल्फा एक डाइसोन की तुलना में दुगनी होती है। इस हार्मोन का मूलानुपाती सूत्र जो इसका C twenty seven H forty four O six होता है, ये एक प्रकार का स्टेरॉइड हार्मोन कहलाता है। और prothoracic gland alpha ecdysone hormone का सिक्रेशन करती है, जो टारगेट हार्मोन ऑर्गन में ये बीटा एडक्शन हार्मोन में परिवर्तित कर देती है। इस परिवर्तन के दौरान सी ट्वेंटी का हाइड्रोक्सीलेशन होता है।